Hello my friends, welcome back to the channel Ashish sir. आज के इस वीडियो के अंदर हम बात करने वाले हैं 12th स्टैंडर्ड एसपी का चैप्टर नंबर 2 के अंदर हम नया क्वेश्चन लेने वाले हैं। इस क्वेश्चन के एक अलग ही अहमियत है। जब भी 12th स्टैंडर्ड की कोई एग्जामिनेशंस होती है, चाहे आप यूनिट्स के एग्जामिनेशन कहें, चाहे सेमेस्टर या प्रीलिम्स के एग्जामिनेशंस करें या डायरेक्टली बोर्ड एग्जामिनेशंस की बात करें, ये चैप्टर के अंदर ये कुछ क्वेश्चंस ऐसे हैं जैसे EQUITY SHARES का फीचर्स, PREFERENCE SHARES का features, types of preference share, types of debenture, features of shares, features of debentures, इसकी एक अलग ही स्वैग है। ये क्वेश्चंस की एक अलग ही इंपॉर्टेंस है। क्यों? क्योंकि ये क्वेश्चंस इतने ज्यादा अहमियत रखते हैं Practical पॉइंट ऑफ व्यू से लेकर आपके थ्योरेटिकल पॉइंट ऑफ व्यू से कि आपको ये क्वेश्चंस करना बहुत ज्यादा जरूरी है और बहुत ज्यादा अहमियत हो जाती है। ये क्वेश्चन बहुत ज्यादा आपको अच्छे तरीके से करना है, क्योंकि अगर आप ये क्वेश्चंस अच्छी तरीके से कर देते हो ना, तो कहीं ना कहीं आपको ये चैप्टर बहुत आसान लगने लगेगा। तो आज के इस वीडियो के अंदर हम लोग बात करने वाले हैं फीचर्स ऑफ EQUITY SHARES की। EQUITY SHARES का क्या मतलब होता है पहले वो समझने की कोशिश करेंगे, फिर हम बात करेंगे फीचर्स ऑफ EQUITY SHARES के, एंड उसके बाद हम लोग बात करेंगे TYPES ऑफ EQUITY SHARES की। तो चलिए हम लोग शुरू करते हैं। सबसे पहले हम लोग बात करते हैं इक्विटी शेयर होता क्या है। Equity share are also known as ordinary shares. Equity shares को हम ऑर्डिनरी SHARES भी कहते हैं। EQUITY SHARES को हम ऑर्डिनरी SHARES भी कहते हैं। Company Act define equity share as those share which are not preference shares. यानी कंपनीज एक्ट ने कहा है कि भाई साहब इक्विटी शेयर वो शेयर होते हैं जो PREFERENCE SHARES नहीं होते। EQUITY SHARES वो SHARES होते हैं जो PREFERENCE SHARES नहीं होते। तो सबसे बड़ा सवाल आता है, सर ये प्रेफरेंस शेयर क्या होता है? तो प्रेफरेंस शेयर का मतलब होता है प्रायोरिटी SHARES. मतलब जब कंपनी के शेयर होल्डर्स को, जब कंपनी के शेयर होल्डर्स को डिविडेंड और रिपेमेंट ऑफ capital में प्रायोरिटीज मिलना शुरू हो जाएगी, जब कंपनी के शेयर होल्डर्स को dividend and repayment of capital की प्रायोरिटी मिलना शुरू हो जाती है, तो हम उसे PREFERENCE SHARES कह सकते हैं। लेकिन EQUITY SHARES को इस तरीके का कोई भी प्रायोरिटी या प्रेफरेंस नहीं मिलता। The equity share do not enjoy preference for dividend and the equity share do not have priority for repayment of a capital at the time of winding up of the company.
कंपनी को प्रॉफिट मिलेगा, उस प्रॉफिट में सबसे पहला हिस्सा जो होगा वो EQUITY SHARES की जगह पर प्रेफरेंस शेयर को दिया जाएगा। अगर प्रेफरेंस शेयर से कोई पैसा बच जाता है तो EQUITY SHARES को दिया जाएगा। एंड जब भी कंपनी बंद होगी तो कंपनी बंद होने के बाद लिक्विडेशन होता है। लिक्विडेशन करने के बाद सारे आउटसाइडर्स को पैसा देने के बाद सबसे पहला पैसा ओनर्स को दिया जाएगा। ओनर मतलब पहले प्रेफरेंस, और अगर पैसा बच जाता है तो ही इक्विटी को दिया जाएगा। मतलब ना ही उन्हें पेमेंट फॉर डिविडेंड में प्रायोरिटी मिल रही है और ना ही उन्हें रीपेमेंट ऑफ capital में प्रायोरिटी मिल रही है। Equity shares are the fundamental sources of financing business activities. Equity shares जो होता है एक बहुत ही इंपॉर्टेंट, एक अहम सोर्स ऑफ फाइनेंस होता है किसी भी बिजनेस एक्टिविटी के लिए। Equity share holder own the company and bear ultimate risk associated with the ownership. Equity share holder को हम रियल ओनर कहते हैं। इक्विटी शेयर होल्डर को हम क्या कहते हैं? रियल ओनर कहते हैं, क्योंकि भाई साहब जिसे प्रॉफिट का हिस्सा भी नहीं मिले, ठीक है, जिसे प्रॉफिट का हिस्सा तक न मिले और जिसे रीपेमेंट ऑफ capital ना मिले टाइम पर, तो भाई साहब रियल ओनर है, क्योंकि इसके साथ बहुत बड़ा रिस्क इन्वॉल्व होता है। तो रिस्क, जो बंदा रिस्क ले रहा है उसे तो रियल मालिक कहना ही पड़ेगा। Understood? After playing, uh, sorry, paying claims of other investor, the remaining funds belongs to equity shareholder. मानो कंपनी को क्या मिल रहा है? प्रॉफिट मिल रहा है। उस कंपनी के प्रॉफिट में से सबसे पहला हिस्सा जाएगा आउटसाइडर्स क्रेडिटर को। बाहर के जो क्रेडिटर्स है या जिससे हमने लोन लिया है, जिससे जैसे DEBENTURES हो गए, DEBENTURES हो गए, बॉन्ड हो गया, या लोन फ्रॉम बैंक हो गया, या लोन फ्रॉम फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशंस हो गया, तो इनको पहले पैसा दो। इनके पास पैसा बचा तो आप PREFERENCE SHARES को पैसा दोगे, और इनसे अगर पैसा बचा तो ही इक्विटी शेयर को पैसा दिया जाएगा। The residual, uh, the equity shareholders are the residual claimant of the income and asset. यानी भाई साहब रेसिडुअल क्लेमेंट मतलब सबसे आखिरी, रेसिडुअल क्लेमेंट मतलब सबसे आखिरी फायदा आपको दिया जाएगा। Equity shareholder do not carry fixed commitment of dividend. They are paid dividend at the recommended by board of directors. If there is no profit, no dividend with will be payable. Similarly, if there is a less profit, lesser dividend will be paid. Thus, the fortune of equity shareholder is tied up and ups and downs of the companies. मतलब कंपनी के इक्विटी शेयरहोल्डर को डिविडेंड मिलेगा या नहीं मिलेगा, कोई इसकी गारंटी नहीं है। It should be recommended by board of director. Company को ज़्यादा प्रॉफिट होगा तो ज़्यादा डिविडेंड मिलेगा, कंपनी को कम प्रॉफिट हो रहा है तो कम डिविडेंड मिलेगा, कंपनी को प्रॉफिट ही नहीं हो रहा तो सर प्रॉफिट में हिस्सा भी मिलने वाला नहीं है, डिविडेंड भी मिलने वाला नहीं है।
If the company is successful they enjoy the financial reward, if the company fail the risk falls mainly on them. यानी अगर कंपनी सक्सेसफुल हो रही है, कंपनी अगर आगे बढ़ रही है तो उससे फायदा भी मिलेगा, और अगर कंपनी की हालत बद से बदतर हो रही है तो उसको ही नुकसान होने वाला है। It is exactly because of the position of equity share capital in the venture capital और रिस्क कैपिटल। इसकी इसीलिए होता है क्योंकि उसे उस कंपनी के अंदर रियल ओनर की पोजीशन मिली है, इसीलिए हम इक्विटी शेयर कैपिटल को वेंचर कैपिटल या रिस्क कैपिटल कहते हैं, और the owner of equity share holder the real risk bearer, इसीलिए वो ज़्यादा से ज़्यादा रिस्क लेते हैं, इसलिए उसे रिस्क बेयरर कहा जाता है, रिस्क कैपिटल कहा जाता है। However, equity shareholder participate in the management of their company if they are invited to attend the general meeting. यानी इक्विटी शेयरहोल्डर होते हैं ना, वो कंपनी की मीटिंग में पार्टिसिपेट कर सकते हैं, कंपनी के मैनेजमेंट एक्टिविटी में पार्टिसिपेट कर सकते हैं। They are allowed to vote on all matters discuss in the general meeting. Company की जनरल मीटिंग के अंदर कोई भी मैटर पर डिस्कशन होता है और सलाह मशवरा मांगा जाता है या वोट देने के लिए कहा जाता है तो इक्विटी शेयरहोल्डर को वो वोटिंग राइट भी अवेलेबल होता है। They can elect the representative to manage the company. यानी कंपनी के बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स जो होते हैं वो कौन होते हैं? इलेक्टेड रिप्रेजेंटेटिव्स होते हैं, इलेक्टेड रिप्रेजेंटेटिव्स होते हैं। तो उसे इलेक्शन करने का यानी इलेक्टेड रिप्रेजेंटेटिव चुनने का अधिकार भी इक्विटी शेयरहोल्डर के हाथ में होता है। इसीलिए हम इसीलिए कहते इनको कहते हैं real owner of the company. कोई दिक्कत नहीं सर। नाउ मूव टू बेटा फीचर्स ऑफ EQUITY SHARES. पहला फीचर्स कहता है परमानेंट कैपिटल। अगर आपने इक्विटी शेयर पे पैसा डाल दिया कोई दिक्कत नहीं, जब तक कंपनी बंद नहीं होती ना तब तक आपको पैसा नहीं मिलेगा। यानी कंपनी के वाइंड अप होने पर ही आपको पैसा लौटाया जा सकता है, वो भी उसकी कोई गारंटी नहीं है। या कंपनी जब अपने SHARES को बाय बैक करती है तब आपको पैसा रिटर्न मिल सकता है। इसीलिए जो इक्विटी शेयर होल्डर आता है they are the irredeemable shares, यानी रिपेमेंट इज नॉट पॉसिबल। यानी जब कंपनी बंद होगी, बंद होने के बाद लिक्विडेट होगा, लिक्विडेशन होने के बाद सारे आउटसाइडर्स इन्वेस्टर को पैसा देने के बाद, प्रेफरेंस को पैसा देने के बाद पैसा बच गया तो आखिरी हिस्सा इक्विटी को मिल सकता है, देयर इज नो गारंटी। दूसरा, कंपनी चाहे तो बायबैक कर सकती है, कब करेगी? Throughout the life time of the company कभी भी वो बायबैक कर सकती है। इसीलिए इक्विटी शेयर कैपिटल जो होता है वो लॉन्ग टर्म नेचर का होता है। कौन से नेचर का? लॉन्ग टर्म नेचर का होता है, और इसीलिए उसे परमानेंट कैपिटल भी कहा जाता है। नेक्स्ट, फ्लक्चुएटिंग डिविडेंड, जैसा कि हमने डिस्कस किया इसके पहले कि इक्विटी शेयर होल्डर को किसी भी तरीके का फिक्स रेट ऑफ डिविडेंड नहीं मिलता। जो रेट ऑफ डिविडेंड होता है वो कंपनी के प्रॉफिट के ऊपर डिपेंड होता है, कंपनी के प्रॉफिट, यानी कंपनी को अगर ज्यादा प्रॉफिट हो रहा है तो उसे ज्यादा रेट ऑफ डिविडेंड मिलेगा एट द हायर रेट। अगर उसके पास कंपनी को इनसफिशिएंट प्रॉफिट और लॉस हो रहा है तो कंपनी चाहे तो उनके डिविडेंड का पेमेंट जो है उसको पोस्टपोन भी कर सकता है। या equity shareholder can not compel them to declare a pay dividend. Equity shareholder इसमें किसी भी तरीके की, अ, बोलते हैं ना अपील नहीं कर सकता, उन्हें जबरदस्ती नहीं कर सकता कि नहीं हमें डिविडेंड देना ही पड़ेगा।
The income of the equity share is uncertain, irregular, the equity shareholder get the fluctuating rate. Equity shareholder की इनकम जो होती है वो फ्लक्चुएटिंग इसलिए होती है क्योंकि उन्हें रेगुलर डिविडेंड मिलता नहीं है। ना कम टू बेटा राइट्स। पहला राइट हम लोगों ने क्या डिस्कस किया था? राइट टू वोट, यानी कंपनी के इक्विटी शेयरहोल्डर को ये अधिकार होता है कि वो अपने डायरेक्टर्स चुन सकते हैं या किसी भी तरीके के मेमोरेंडम या आर्टिकल ऑफ एसोसिएशन में किसी भी तरीके का चेंजेस करना है तो उसमें भी वो अपना पार्टिसिपेशन दे सकते हैं। दूसरा, right to share in profit. भाई साहब कंपनी को क्या मिल रहा है? प्रॉफिट। तो उस प्रॉफिट में से एक हिस्सा क्या मिलेगा आपको? डिविडेंड के तौर पे मिलेगा। तो इसीलिए आपको अच्छा खासा प्रॉफिट मिलना के चांसेस बढ़ जाते हैं अगर कंपनी को अच्छा खासा प्रॉफिट हो रहा है तो। ज्यादा प्रॉफिट होगा तो ऑब्वियसली आपको ज्यादा ही डिविडेंड मिलने वाला है। Third, right to inspect books, यानी इक्विटी शेयरहोल्डर के पास अधिकार होता है कि वो कंपनी की जो स्टैट्यूटरी बुक्स होती है, जैसे मिनट्स बुक हो गया या हिसाब किताब हो गया, फाइनल अकाउंट्स हो गया, उसको चेक कर सकता है। And D, right to transfer shares, यानी कंपनी के इक्विटी शेयरहोल्डर्स अपने SHARES किसी और के नाम पर ट्रांसफर या उन्हें गिफ्ट के तौर पर दे सकते हैं। बस एक ही चीज का ध्यान रखना है कि उसका जो प्रोसीजर है वो आर्टिकल्स ऑफ एसोसिएशन में लिखा हुआ होना चाहिए। नाउ मूव टू बेटा question number, point number 4, no preferential right, यानी कोई भी नो प्रायोरिटी राइट बोल सकते हैं हम लोग, नो, नो प्रायोरिटी राइट्स। तो कै-, कौन सा नो, क्या क्या प्रायोरिटी नहीं मिलती, तो मैंने आपको मीनिंग में ही बता दिया, उसको दो जगह पर प्रायोरिटी नहीं मिलती। पहला कौन सा, पेमेंट ऑफ डिविडेंड के टाइम पर प्रायोरिटी नहीं मिलेगी, ठीक है। Do not is a preferential right, किसी भी तरीके का प्रेफरेंशियल राइट उसे नहीं मिलेगा in the case of payment of dividend. They are paid dividend only after dividend on preference shares has been paid, यानी उन्हें डिविडेंड कब मिलेगा, प्रेफरेंस के बाद, ठीक है। Similarly at the time of winding up of the company the equity shareholder are paid last. जैसे हम लोगों ने बात की थी रेसिडुअल क्लेमेंट की, है ना, रेसिडुअल क्लेमेंट, रेसिडुअल क्लेमेंट का मतलब क्या होता है कि सबसे आखिरी हिस्सा किसको मिलेगा, सर इक्विटी को मिलेगा। चाहे कंपनी बंद करने के बाद लिक्विडेशन की बात हो या कंपनी के प्रॉफिट में हिस्सा देने की बात हो, सबसे आखिरी हिस्सा उसे लास्ट में मिलने वाला है। और अगर पैसा ही नहीं बचा, if there is no surplus amount reserve, so इसको पैसा भी नहीं मिलेगा। Next point number 5, controlling power. My dears, company को कंट्रोल करने का काम कौन करता है? Equity shareholders, real master of the company, they are describe as real master of the company, क्योंकि इन्हें क्या मिलता है बेटा, वोटिंग राइट्स मिलते हैं। क्या मिलता है? वोटिंग राइट्स, यानी कंपनी के अंदर किसी भी मैटर पर अपनी बातें रखने का अधिकार और वोट देने का अधिकार उन्हें अवेलेबल होता है। They can there exercise voting rights by proxies without even attending the meeting in person, यानी अगर वो मीटिंग किसी वजह से अटेंड नहीं कर पाते तो उनकी जगह पर कोई अगर इंसान जाता है प्रॉक्सी बनकर तो भी वो एटलीस्ट वोट तो दे सकता है।
By exercising voting right they can participate in the management and affairs of the company, यानी अपनी वोटिंग राइट का इस्तेमाल करके वो कंपनी के मैनेजमेंट, अ, में इंटरफेयर कर सकते हैं या मैनेजमेंट में देख रेख कर सकते हैं। उनके पास वो अधिकार होता है कि वो अपने कंपनी के क्या चूज करें, डायरेक्टर्स चूज करें, जिसको हम लोग बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स कहते हैं। तीसरा, कंपनी के अंदर किसी भी तरीके के इंपॉर्टेंट मैटर्स में अगर वोट मांगा जाएगा तो भी वो दे सकते हैं। इसीलिए हम कह सकते हैं कि जिस बंदे को मैनेजमेंट राइट्स मिल रहा है, जिस बंदे को वोटिंग राइट्स मिल रहा है, तो ऑब्वियसली वो कंपनी का क्या हो गया, कंट्रोलर हो गया। वो कौन क्या हो गया, कंट्रोलर। इसका मतलब उसके पास कौन सा पावर है, कंट्रोलिंग पावर अवेलेबल है। नेक्स्ट बेटा, risk. Equity shareholder bear the maximum risk in the company, यानी कंपनी के अंदर मैक्सिमम रिस्क कौन लेता है, इक्विटी लेता है। इसलिए उसको shock absorber when company has financial crisis. If income of the company falls, अगर किसी भी कंपनी की इनकम गिरती है तो उसका डिविडेंड भी गिरेगा। Due to this market value of the equity share comes down resulting into capital loss. Thus equity shareholder are the main risk taker, यानी कंपनी को प्रॉफिट नहीं हो रहा है, इफ कंपनी को लेस प्रॉफिट हो रहा है तो उसको लेस डिविडेंड मिलेगा, और अगर इस प्रॉफिट अगर उसका कम हो रहा है तो ऑब्वियसली उसके जो कैपिटल है उसने इन्वेस्ट किया है उसके अंदर भी आपको डेप्रिसिएशन देखने के लिए मिलेगा। बिकॉज कंपनी का स्ट्रक्चर इस तरीके से है कि अगर उसे लॉस मिल रहा है तो क-, सारे इन्वेस्टर्स सोचते हैं कंपनी का लॉस हो रहा है तो ऑब्वियसली उसकी जो मार्केट वैल्यू वो भी डिक्रीज होती है। सेवन, रेसिडुअल क्लेमेंट, जैसे हमने डिस्कस किया, क्या डिस्कस किया कि इक्विटी शेयरहोल्डर का पैसा कब मिलेगा, तो इक्विटी शेयरहोल्डर जो होते हैं रियल ओनर होते हैं, उनको पैसा कब मिलेगा, जितने भी एक्सपेंसेस है, जितने भी टैक्सेस है, उन सबको पैसा देने के बाद आखिरी में पैसा किसको मिलेगा, सब, अ, कंपनी के इक्विटी शेयरहोल्डर को मिलने वाला है। लेकिन although equity shareholder come last, they have advantage of receiving entire earning that is left over. फायदा क्या है कि मान लो कंपनी के सारे पैसे बांटने के बाद जो भी पैसा बचता है, चाहे वो कम मिले चाहे वो एक्सेस मिले, ज्यादा मिले, पूरा पैसा उनसे बिलोंग करता है। ठीक है, थोड़ा पैसा बचा रहेगा तो भी उनका, और उनकी उम्मीद से ज्यादा पैसा बचा होगा तो भी उनका ही माना जाएगा। Next, no charge on asset, यानी कंपनी के इक्विटी शेयरहोल्डर होने के नाते, कंपनी के ओनर होने के नाते, they are the real owners, तो उनको किसी भी तरीके का अधिकार नहीं मिलने वाला है क्या करने का, असेट पर धावा बोलने का। यानी अगर कंपनी का पैसा रिटर्न नहीं मिलता है, अगर वो पैसा लौटा नहीं पाते हैं तो कंपनी के किसी भी असेट पर अपना दावा नहीं ठोक सकते पैसा रिकवर करने के लिए। नेक्स्ट, बोनस इशू। इस बोनस इशू को हम बोनस शेयर कहते हैं बेटा, बोनस SHARES. ठीक है, बोनस SHARES क्या होता है?
जब इक्विटी शेयर होल्डर्स को फ्री ऑफ कॉस्ट, क्या बोला बेटा, फ्री ऑफ कॉस्ट, फ्री में एज अ गिफ्ट SHARES दिए जाते हैं। जब एग्जिस्टिंग इक्विटी शेयर होल्डर्स को कंपनी की तरफ से free of cost as a gift share allot किए जाते हैं, उसे हम कहते हैं बोनस SHARES, जिसे हम बोनस इश्यू कहते हैं। ये कहां से मिलेगा? ये मिलेगा आपको एक्यूमुलेटेड प्रॉफिट से, यानी कंपनी इस बोनस SHARES को अपने रिजर्व्स का इस्तेमाल करके पैसा देती है। ठीक है, bonus shares are issued in proportion to the share held, यानी इसका एक प्रोपोर्शन डिसाइड किया जाता है जनरल मीटिंग के अंदर कि रेशियो और डिसाइड किया जाता है उस रेशियो के ऊपर। जैसे if you held something you will get something. अब वो वन वन का रेशियो हो सकता है, टू इज टू वन का रेशियो हो सकता है, कुछ भी हो सकता है, वो कंपनी के बोर्ड मीटिंग में डिस्कस किया जाता है। इसीलिए the capital investment of equity share tends to grow on its own. This benefit is also available only to the equity shareholders. यानी बोनस SHARES की जो फैसिलिटी है, बोनस SHARES का जो एडवांटेज है, वो EQUITY SHARES को दिया जाता है, सिर्फ और सिर्फ EQUITY SHARES को दिया जाता है। नाउ बात करते हैं राइट इशू। राइट इशू का मतलब होता है राइट SHARES. अब कंपनी को पैसे की जरूरत है, कंपनी पैसे की जरूरत है तो कंपनी किसके पास जाएगी? सर इन्वेस्टर्स के पास जाएगी। तो यहाँ पर इक्विटी शेयर होल्डर वाले क्या बोलते हैं कि भाई साहब अगर आपको पैसा चाहिए तो आप डायरेक्टली हमसे ले लो, इससे हमको दो बेनिफिट है, आपको पैसा भी मिल जाएगा और हमारी कंपनी में होल्डिंग भी बढ़ जाएगी, और कंपनी में अगर होल्डिंग बढ़ती है तो हमें फ्यूचर में उसका एडवांटेज मिल सकता है। मतलब जब कंपनी को ज़्यादा फंड्स की ज़रूरत होती है और वो ज़्यादा पैसा रेज करना चाहता है, तो जब वो अपने एग्जिस्टिंग इक्विटी शेयर होल्डर्स को SHARES देता है, नए SHARES, वो भी कौन से SHARES? नए SHARES, जिसके बदले में वो पैसा लेता है, तो उसको हम लोग क्या बोलेंगे? राइट इश्यू बोलेंगे। This shares are offered to the equity shareholder first in proportion to their existing shareholding. उनको बोला जाएगा आपको इतने SHARES दिए जा रहे हैं, आपको खरीदना है तो खरीदो, नहीं खरीदना है तो आप किसी और को ट्रांसफर भी कर सकते हैं राइट SHARES, ठीक है, या किसी और को खरीदने के लिए भी कह सकते हैं। 11, face value. My dear, equity share की जो फेस वैल्यू होती है ना बहुत ही कम होती है, जनरली 10 रुपया या 1 रुपया भी हो सकती है। बारहवां, मार्केट वैल्यू। कंपनी की जो market value, the market value of equity shares fluctuates according to the demand and supply of the shares. The demand and supply of equity share depend on the profit earned and dividend declared. When a company earn huge profit, market value of the share increases. यानी कि जब कंपनी को प्रॉफिट ज्यादा मिलता है तो कंपनी के SHARES की मार्केट वैल्यू भी बढ़ जाती है। इसके अलावा जब मार्केट के प्राइस कम हो जाता है, जब आपका प्रॉफिट कम हो जाता है तो आपकी मार्केट वैल्यू भी कम हो जाती है। ये फ्रिक्वेंट फ्लक्चुएशंस मार्केट में टाइम टू टाइम आते रहते हैं और आप उसको रोक नहीं सकते, ठीक है, बिकॉज ये डिपेंड करता है किसके ऊपर, डिमांड एंड सप्लाई के ऊपर। Clear? 13 point, capital appreciation.
Capital appreciation मतलब क्या? कंपनी के अंदर SHARES बढ़ते हैं, शेयर का प्राइस बढ़ेगा शेयर मार्केट में। ये किसके ऊपर डिपेंड करता है? प्रॉफिटेबिलिटी और प्रॉस्पेरिटी के ऊपर डिपेंड करता है। जैसे कंपनी ने बोनस शेयर दे दिया तो आपके नंबर ऑफ SHARES क्या हो गए, बढ़ गए। कंपनी ने अगर राइट SHARES दे दिया तो आपके नंबर ऑफ SHARES क्या हो जाते हैं, बढ़ने के चांसेस बढ़ जाते हैं। कंपनी कभी कभी क्या देती है, कंसोलिडेशन करती है। कंसोलिडेशन का मतलब होता है कंपनी अगर दस सौ रुपये का शेयर है तो उसको दस रुपये में क्या करती है, कन्वर्ट कर सकती है। तो इससे क्या होता है, आपके जो शेयर नंबर है वो दस गुना बढ़ जाते हैं, है ना। लिक्विडेशन कर किया जाता है, लिक्विडेशन यानी कंसोलिडेशन किया जाता है, तो आपके नंबर ऑफ SHARES वहां पर भी क्या हो जाते हैं, बढ़ जाते हैं। तो जी ये सारे फैक्टर्स से आपके कैपिटल को क्या किया जाता है, बूस्ट किया जाता है। अंडरस्टूड? फीचर्स में आपको कोई दिक्कत नहीं होगी, ऐसी अजम्पशंस के साथ हम लोग आगे बढ़ते हैं। TYPES ऑफ EQUITY SHARES क्या बोलते हैं बेटा? दो are two types of shares, voting rights और डिफरेंशियल वोटिंग राइट्स। मतलब जब EQUITY SHARES को हो कहा जाएगा कि भाई साहब voting right of such equity share is in proportion of to the share holding. अगर आप सौ शेयर के मालिक हो तो आपको सौ वोट देने का अधिकार है, ठीक है, यानी आपकी शेयर होल्डिंग्स के हिसाब से आपको वोटिंग राइट देने का अधिकार होता है। और डिफरेंशियल वोटिंग राइट का मतलब क्या होता है, such equity share shall have a varying rights regarding dividend, voting and otherwise in accordance with the rules of four companies. यानी यहाँ पर दो तरीके के रूल्स की बात करें। अगर आपको नॉर्मल वोटिंग राइट दिया जाएगा जिसमें आपके पास दो ऑप्शंस है, वन पर्सन वन वोट, एक ये अधिकार होता है। अगर किसी भी तरीके की कंपनी डेमोक्रेटिक है तो डेमोक्रेटिक में आपको वन मैन वन वोट का ऑप्शन देखने के लिए मिलेगा, या ऐसा ऑप्शन भी देखने के लिए मिलता है वन शेयर वन वोट, ऐसा ऑप्शन भी देखने के लिए मिलता है। बट डिफरेंशियल वोटिंग राइट क्या कहता है कि आपके जो राइट्स है ना, ये डिपेंड करते हैं अलग-अलग ऑब्जेक्ट्स पर। जैसे डिविडेंड के लिए आपके अधिकार अलग हो जाएंगे, वोटिंग राइट्स आपके अधिकार अलग हो जाएंगे। ये सारी चीजें आपको सेक्शन फोर में डिटेल में एक्सप्लेन किया गया है। Thus company issue shares with a limited voting rights और नो वोटिंग राइट्स। इसलिए जब कंपनी के जो शेयर होल्डर्स होते हैं ना इक्विटी, उनको दो तरीके के शेयर ऑफर किया जाता है। एक तो होता है लिमिटेड वोटिंग राइट्स और एक होता है no voting rights. If they may be entitled to extra rate of dividend, अगर उन्हें ज्यादा रेट ऑफ डिविडेंड दिया जाएगा तो उनकी वोटिंग राइट्स को भी लिमिटेड रखने की कोशिश की जा सकती है। उम्मीद करता हूं कि आज के इस वीडियो में आपको कोई भी दिक्कत नहीं आएगी। आज के इस वीडियो में हमने features of EQUITY SHARES और TYPES ऑफ EQUITY SHARES देखा। उम्मीद करता हूं कि आपको वीडियो पसंद आएगा। वीडियो पसंद आता है तो लाइक करो, दोस्तों में जरूर शेयर कीजिए। साथ ही साथ अगर आपने अभी तक Telegram Channel नहीं ज्वाइन किया है तो नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक है, वहां से ज्वाइन कीजिए। आपको सारे लेक्चर्स की अपडेट, नोट्स वगैरह सब भी टाइम टू टाइम मिलते जाने वाले हैं। उम्मीद करता हूं कि वीडियो पसंद आ रहा है। मिलता हूं मैं आपको अगले वीडियो में एक और नए लेक्चर वीडियो के साथ। तब तक के लिए जय हिंद।